आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, our question is supply the scientific term for the following. Release of ovum from ovary. तो इस पर्टिकुलर स्टेट को या पर्टिकुलर पॉइंट को हम क्या साइंटिफिक टर्म देते हैं, तो आइए देखते हैं। ये जो पर्टिकुलर आपकी डेफिनेशन होती है वो होती है आपकी ओव्यूलेशन की। Ovulation is a scientific term given to release of ovum from ovary. इसमें ओव्यूलेशन में क्या होता है, इसमें ओवम या आपका जो एग होता है वो रिलीज होता है कहाँ से, ओवरी से। ठीक है, तो रिलीज ऑफ ओवम और egg from the ovary is known as ovulation. ठीक है, ये जब आपकी पर्टिकुलर आपका ओव्यूलेशन होता है ना, तो ये पर्टिकुलर एक साइकिल के दौरान होता है जिसको हम बोलते हैं मेंस्ट्रुअल साइकिल। क्या बोलते हैं? Menstrual cycle. जैसे कि आपको पता है मेंस्ट्रुअल साइकिल हमारी होती है 28 टू 30 डेज के बीच में। ठीक है, किसी भी पर्टिकुलर, अ, गर्ल के अंदर 28 टू 30 डेज के बीच में क्या होती है, मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है। तो आपका जो ये ओव्यूलेशन होता है, ये ओव्यूलेशन आपका लाई करता है इन दिनों के बीच में। कौन से दिनों के बीच में? 10 टू 17 डेज के बीच में लाई करता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था नोट डाउन करने के लिए कि जब रिलीज ऑफ ओवम होता है फ्रॉम ओवरी से, तो मेंस्ट्रुअल साइकिल के कौन से फेज के दौरान आपका होता है और कौन से दिनों के बीच में, डेज के बीच में होता है, तो वो होता है आपका 10 टू 17 डेज। और ये मेंस्ट्रुअल साइकिल का कौन सा पार्ट होता है, ये होता है आपका ओव्यूलेटरी फेज। ठीक है, अब इस ओव्यूलेटरी फेज के दौरान एक पर्टिकुलर हार्मोन बहुत हाईली सिक्रेट होता है, बहुत हाईली सिक्रेट होता है। उस हार्मोन का नाम क्या है? उस हार्मोन का नाम होता है एल एच। एल एच का नाम क्या है? ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन। ठीक है, ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन ये बहुत ज़्यादा सिक्रेट होता है इस पर्टिकुलर टाइम के दौरान। आई होप आपको समझ में आया होगा। With this, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।